गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, मैं Ajeet Kumar Patel एक बार फिर आप सभी के बीच वीडियो लेकर हाजिर हूँ। फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो होगा अवतल दर्पण में प्रतिबिंबों का बनना। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले हम अवतल दर्पण में कुछ महत्वपूर्ण बातों को समझेंगे। जैसा कि पहला है, जब तक वस्तु वक्रता केंद्र के पहले रखी हो तो उसका प्रतिबिंब हमेशा वस्तु से छोटा ही बनेगा। अगला है, अगर वस्तु वक्रता केंद्र पर हो तो प्रतिबिंब वस्तु के बराबर होगा। नेक्स्ट है, अगर वस्तु वक्रता केंद्र सी तथा फोकस के बीच में होगी तो प्रतिबिंब वस्तु से बड़ा बनेगा। प्रतिबिंब बनने की पहली स्थिति है, जब वस्तु अनंत पर हो तब प्रतिबिंब कैसा बनेगा। जब वस्तु प्रति वस्तु अनंत पर होगी तो प्रतिबिंब उल्टा और वास्तविक तो बनेगा ही, साथ में उसका आकार जो होगा छोटा होगा और स्थान फोकस पर जाकर बनेगा। अगली स्थिति होगी जब वस्तु वक्रता केंद्र पर हो। जब वस्तु वक्रता केंद्र पर होगी तो वस्तु का प्रतिबिंब उल्टा आकार उसका बराबर होगा वस्तु के, वास्तविक होगा, स्थान वक्रता केंद्र यानी सी पर ही जाकर वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा। नेक्स्ट होगा जब वस्तु अनंत तथा सी पर हो तब वस्तु का प्रतिबिंब कैसे बनेगा। वस्तु सी यानी कि अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में वस्तु होगी तब उसका प्रतिबिंब उल्टा वास्तविक आकार में छोटा बनेगा। जैसा कि प्रतिबिंब ए डैश ए दिया गया कि यहाँ पर प्रतिबिंब वस्तु वक्रता केंद्र और अनंत के बीच से होकर गई है। नेक्स्ट होगा जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच में हो। जब वस्तु वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में होगी तो वस्तु का आकार उल्टा बड़ा बनेगा और वास्तविक रहेगा। स्थान होगा अनंत व वक्रता केंद्र के बीच। वस्तु का प्रतिबिंब वक्रता केंद्र और अनंत के बीच पर होगा। नेक्स्ट होगा जब वस्तु फोकस पर हो। जब वस्तु फोकस पर रखी गई हो तो उसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा। तो प्रतिबिंब उसका उल्टा और वास्तविक तो बनेगा ही, साथ में आकार बहुत बड़ा होगा, स्थान अनंत पर जाकर बनेगा। जैसा कि यहाँ पर दिख रहा है कि वस्तु का आकार बहुत बड़ा है और स्थान उसका अनंत पर जाकर बन रहा। नेक्स्ट होगा जब वस्तु फोकस तथा ध्रुव के बीच में हो। जब वस्तु फोकस तथा ध्रुव के बीच में होगी तो उसका प्रतिबिंब एक ही स्थिति में सीधा बनेगा, आभासी रहेगा और वस्तु से बड़ा बनेगा। जैसा कि प्रतिबिंब में दिखाया गया है कि वस्तु फोकस तथा ध्रुव के बीच में होगी तो वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु के दर्पण के पीछे बनेगा, यानी आभासी रहेगा और वस्तु से बड़ा भी जाकर बनेगा। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।